आप लोगों ने मेरा अफारन किया है न और अम मुझे मेरे परिवार को सौंखने के लिए उनसे धन लोगे और उससे विलास्ता भरे काम किरोगे क्यों डाकुजी सही कहा न मैंने अरे ये हसने वाली बात नहीं है ध्यान देने की बात है छोटी आई शपत वो मेरे सारे प्रफ्णों का उतर बड़े प्यार से समझाती है और अब उनी की समझ में आपको समझाने वाली हूं पासा के ध्यान से सुनिए अगर आपके स्थान पे किजी और बुद्धिमान व्यक्ती ने मेरा अफारन किया होता तो वो उस वक्त अपने और अपने परिवार का वविश्या भी सुरक्षित कर लेता इसलिए वो मेरे पिताजी से सरव धनी ही नगी दूर देने वाली गव्माता, फसल देने वाली जमीन और उसको जोटने के लिए दो बैट भी मांग लेता मेरी मानों तो आप लोग भी यही समझ मांग लो जिससे आप और आपके परिवार का वरिश्या सुरक्षित हो जाए और वो अपराथी की जग्ये महनत के पूरण पोली खाएगा बस, महुत हुआ प्रवचन, आप इस बच्ची को भोजन आईए जल्दी से भोजन है आईए वहाँ, भोजन के पाद मेरा भोडा मंजी मेरे को सवारी कौन कराएगा जल्दी पताओ, रज्जा मत करो